मत्ती रचित सुसमचार सात्वा अध्याए दोश मत लगाओ कि तुम पर भी दोश न लगाया जाए क्योंकि जिस प्रकार तुम दोश लगाते हो उसी प्रकार तुम पर भी दोश लगाया जाएगा और जिस नाप से तुम नापते हो, उसी से तुम्हारे लिए भी नापा जाएगा। तू क्यों अपने भाई की आंख के तिनकों को देखता है? और अपनी आख का लटा तुझे नहीं सुचता? और जब तेरी ही आख में लटा है, तो तू अपने भाई से क्यों कर कह सकता है, क कि ला मैं तेरी आँख से तिनका निकाल दूँ, हे कप्ती, पहले अपनी आँख में से लठा निकाल ले, तब तु अपने भाई की आँख का तिनका भली भाती देख कर निकाल सकेगा, पवित्र वस्तु कुत्तों का न दो, और अपने मोती सुवरों के आगे मत डालो, ऐसा न हो कि वे उन्हें पाऊं तले रौंदे और पलट कर तुमको फार डालें, मांगो तो तुम्हें दिया जाएगा, ढूणो तो तुम पाऊगे, खट-खटाओ तो तुम्हारे लिए खोला जाएगा, क्योंकि जो कोई मांगता है उससे मिलता है, और जो ढूणता है वह पाता ह और जो खट-खटाता है उसके लिए खोला जाएगा, तुम मेंसे ऐसा कौन मनुश है, कि यदि उसका पुत्र उससे रोटी मांगे, तो वह उसे पत्थर दे, वह मचली मांगे तो उसे साप दे, सो जब तुम बुरे होकर अपने बच्चों को अच्छी वस्त में देना जानते हो, तो तुम्हारा स्वर्गी पिता अपने मांगने वालों को अच्छी वस्त में क्यों न देगा, इस कारण जो कुछ तुम चाहते हो, कि मनुश्य तुमारे साथ करे, तुम भी उनके साथ व जो विनाश को पहुचाता है और भुतेरे हैं जो उससे प्रवेश करते हैं क्योंकि सकेत है वैफाटक और सक्रा है वैँ मार्ग जो जीवन को पहुचाता है और थोड़े हैं जो उसे पाते हैं जुटे भविश दक्ताओं से सावधान रहो जो भेडों के भेश में तुम्हारे पास आते हैं परंतु अंतर में फारने वाले भेडी हैं उनके फलों से तुम उन्हें पहचान लोगे क्या जाडियों से अंगूर वा उट कटारों से अंजीर तोड़ते हैं इसी प्रकार हर ए कमा पेड अच्छा फल ला सकता है जो जो पेड अच्छा फल नहीं लाता वह काटा और आग में डाला जाता है सो उनके फलों से तुम उन्हें पहचान लोगे जो मुझ से हे प्रभू हे प्रभू कहता है उनमें से हर एक स्वर के राज में प्रवेशना करेगा परंतु वही जो मेरे स्वरगी पिता की इच्छा पर चलता है। उस दिन भहुतेरे मुझसे कहेंगे, हे प्रभू, हे प्रभू, क्या हमने तेरे नाम से भविश्य द्वानी नहीं की, और तेरे नाम से दुष्टात्माओं को नहीं निकाला, और तेरे नाम से भहुत अच्छंबे के काम न वे उस बुद्धिमान मनुष की नाई ठहरेगा जिसने अपना घर चटान पर बनाया और मेह बरसा और बाले आई और आंधिया चली और उस घर पर टक्रे लगी परंतु वे नहीं गिरा क्योंकि उसकी नेव चटान पर डाली गए थी। और बाढ़े आई और आंधिया चली और उस घर पर टक्रे लगी और वे गिर कर सत्यनाश हो गया। जब इश ये बाते कह चुका तो ऐसा हुआ कि भीर उसके उपदेश से चकित हुई क्योंकि वे उनके शास्त्रियों के समान नहीं परंतु अधिकारी की नाई उन्हें उपद इश देता था।